हेलो दोस्तों, मैं Rishi Thapar, dog trainer, dog behaviourist. Diwali आने को ही है और बच्चे लगातार पटाखे बजा रहे हैं, क्रैकर्स चलते ही रहते हैं दिवाली के बाद भी। और Dogs को बहुत ही बड़ा फोबिया होता है क्रैकर्स से, पटाखों से। वो छिप जाते हैं, दो दो तीन तीन दिन खाना नहीं खाते हैं, डरे रहते हैं, शिवरिंग करते हैं और काफ़ी Dogs को अटैक भी आ जाता है या वो पैरालाइज हो जाते हैं। तो मैं आपको इसका एक सरल सा उपाय बता रहा हूँ, एक छोटा सा तरीका बता रहा हूँ। आपके घर में कोई भी एक अगर रूम अलग है तो आप उसको, उस Dog को खाना देने के बाद वहाँ पे छोड़ सकते हैं, जहाँ पे वो रिलैक्स फील करे और आराम से वो एक जहाँ पे उसको ठीक लगे वहाँ पे बैठ सके। इससे बहुत ही अच्छा फील करता है Dog, काफ़ी रिलीफ फील करता है, उसको ऐसे लगता है कि मैं प्रोटेक्शन में हूँ। आपने कभी भी Dog को बाहर नहीं छोड़ना जो डरता है, शिवरिंग करता है या खाना छोड़ रहा है, उसको क्रैकर्स के बीच में नहीं छोड़ना, क्योंकि इससे इन फ्यूचर कोई ना कोई प्रॉब्लम या कोई ना कोई दिक्कत आ सकती है। सिंपल सा उपाय है, एक उसको अलग रूम दीजिए, अंधेरा कर दीजिए जहाँ पे वो कंफर्ट फील करे। बस इतना सा ही करना है और आप अपने बच्चे के लिए बहुत ही अच्छा ये एक उपाय कर सकते हैं। Thank you very much.